प्राइस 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 क्या क्या इसमें इसके अंदर है तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो नोकिय नाइन के पहले जो लाउंच हों था नोकिय के फोन ओ है नोकिय टू त्थो उसका प्राइस जो है लगबद था 6999 रुपे तो इसोई नोकियाने अन्समेंट किया कि नोकिया 9 लांच करने के लिए तो तो नोकिया 9 के जो प्राइज है ओ है 35,990 रूपय तो पहले हम बात करते हैं स्क्रीन के तो स्क्रीन आपको Super AMOLED नहीं मिल रहा है इसमें AMOLED डिस्प्ले है और इसका साइज है 5.5 इंच का और इसमें आपको रिजुलेशन जो है दिया गया है 1440 x 2560 पिक्सल का और इसका PPI जो है 534 PPI है और इसमें आपको Ultra HD High Resolution जो है रिकॉर्डिंग मिलता है एक उससा 60P ऐसा ही कुछ है तो इसमें आपको Possessor Consum मिल रहा है तो इसमें आपको 2.5 GHz का OctaCore Possessor मिल रहा है और आपको मिल रहा है 4GB RAM और 128GB का Storage तो अब हम बात करते हैं Camera की तो दोस्तों आपको इसमें Camera देखने को मिलेगा 13 Megapixel और 12 Megapixel का Dual Flash बले LED Camera प्राइमरी और Front Camera जो है ओ भी 13 Megapixel का है तो दोस्तों यह Phone 3G, 4G, Volti सब सपोर्ट करता है Wi-Fi सब कुछ तो इसमें आपको क्या-क्या Sensor जो है देखने को मिल रहा है तो पहला Sensor जो है एक्सेलोरमीटर, जाइरोस्कोप और नया जो है दिया गया है Compass तो इसमें आपको Fingerprint Scanner जो है यह भी आपको देखने को मिल रहा है तो दोस्तों इसमें दिक्कत वाली तीन चीज़ है तो पहला चीज़ है इसका बैटरी जो है Non-remobile है और दूसरा चीज़ है यह जो Set है Hybrid Sim Slot है इसके अंदर और तीसरा जो चीज़ है यह जो है टीवी से Connect नहीं होगा तो दोस्तों यही था अचका वीडियो आपको बताना था Nokia 9 के बारे में इसका Price Specification तो आपको वीडियो कैसा लगा आप Comment बक्स पे बताओ और वीडियो को अच्छा लगा तो Like कर देना और अगर पहली बार मेरे चलेंग देख रहे हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना तो आज के लिए Goodbye दोस्तों